satish kaushik इस नाम और इस चेहरे से भारत का हर सिनेमा प्रेमी अच्छी तरह से वाकिफ होगा। एक्टिंग हो, डायरेक्शन हो या फिर राइटिंग हो, satish kaushik ने सिनेमा के कई क्षेत्रों में अपनी प्रतिभा का लोहा मनवाया है। इनके निभाए कई किरदार आज भी सिने प्रेमियों को याद है और इनके डायरेक्ट की हुई कई फिल्में अब भी लोगों की पसंदीदा फिल्मों की लिस्ट में शुमार है। तो चलिए जानते हैं इनके आज के बारे में कि आज कहां और किस हाल में है। satish kaushik का जन्म हुआ था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ छप्पन को हरियाणा के महेंद्रगढ़ के धनौदा गांव में। परिवार में इनके माता-पिता के अलावा इनके दो भाई और तीन बहनें थीं। जब ये काफ़ी छोटे थे तब इनके पिता बनवारी लाल कौशिक नौकरी के चलते अपने परिवार को लेकर दिल्ली के करोल बाग इलाके में आ गए। वो हरिसन ताला कंपनी में सेल्स की नौकरी करते थे। satish kaushik की परवरिश और एजुकेशन दिल्ली में ही हुई। satish kaushik ने दिल्ली के किरोड़ीमल कॉलेज से अपना ग्रेजुएशन किया था। फिल्मों का जुनून सतीश पर कुछ ऐसा चढ़ा कि इन्होंने ठान लिया कि बड़े होकर एक्टर बनेंगे। शुरुआत में इनके घर वालों ने इनका काफ़ी विरोध किया। कई दफ़ा इनके बड़े भाई ने तो इन्हें पीट भी दिया था, लेकिन एक्टिंग का जुनून सतीश के सिर से उतरने का नाम ही नहीं ले रहा था। आखिरकार घर वाले इनकी जिद के सामने झुके और इन्होंने एन एस डी में दाखिला ले लिया। बचपन से ही फिल्में देखने का बेहद शौक था। महान कॉमेडियन महमूद की फिल्में ये बड़े ही शौक से देखा करते थे। महमूद साहब की अदाकारी इन्हें इतनी पसंद थी कि उनके सीन्स को ये अपने घर पर अकेले में खुद करने की कोशिश किया करते थे। satish kaushik को पहली दफ़ा एक्टिंग करने का मौका मिला साल उन्नीस सौ तिरासी में रिलीज़ हुई फिल्म मासूम में। इस फिल्म में ये नैनीताल में रहने वाले तिवारी जी के किरदार में नजर आए थे। इसके बाद इसी साल ये नजर आए श्याम बेनेगल की बहुचरित्र फिल्म मंडी में। करियर की शुरुआत से लेकर साल उन्नीस सौ सतासी तक satish kaushik लगभग दस फिल्मों में काम कर चुके थे, लेकिन इन्हें असली पहचान मिली उन्नीस सौ सतासी में आई फिल्म मिस्टर इंडिया से। इस फिल्म में इनके कैलेंडर के किरदार को भला कौन भूल सकता है। इस किरदार ने satish kaushik को रातों रात मशहूर कर दिया। satish kaushik की कॉमेडी को लोगों ने बेहद पसंद किया। इस रोल के बाद satish kaushik बॉलीवुड में एक कॉमेडियन के तौर पर स्थापित हो गए। satish kaushik जब एक्टर के तौर पर मशहूर हो गए तो इन्हें एक से बढ़कर एक रोल्स मिलने लगे। इनके यादगार किरदारों की बात करें तो साजन चले ससुराल में मुत्थु स्वामी के किरदार में इन्हें बेहद पसंद किया गया था। गोविंदा के साथ इनकी कॉमिक टाइमिंग, वहीं मिस्टर एंड मिसेज खिलाड़ी में अक्षय कुमार के मामा जी के रोल को भला कौन भूल सकता है। रूप की रानी चोरों के राजा के बाद इन्होंने बोनी कपूर की ही राजा का डायरेक्शन किया था, लेकिन इत्तेफाक से ये दोनों ही फिल्में पूरी तरह से फ्लॉप हुई और satish kaushik पर इसका इतना बुरा असर हुआ कि ये आत्महत्या करने के बारे में भी सोचने लगे। लेकिन फिर इनकी अंतरात्मा ने इन्हें आवाज़ दी और इन्होंने समझा कि जिंदगी में सफलता और असफलता का सिलसिला चलता रहता है।
इंसान को इन चीज़ों से निराश नहीं होना चाहिए। इन्होंने कुछ और फिल्मों का डायरेक्शन किया, हालांकि वे फिल्में भी कुछ खास नहीं चली, लेकिन फिर साल दो हज़ार एक में इन्होंने डायरेक्ट की फिल्म मुझे कुछ कहना है। ये फिल्म तुषार कपूर की डेब्यू फिल्म थी। फिल्म सुपरहिट रही और इस फिल्म में इनके डायरेक्शन को काफ़ी पसंद किया गया। इसके बाद सलमान खान स्टारर तेरे नाम में भी इनका डायरेक्शन काफ़ी चर्चाओं में रहा। कहना चाहिए कि सलमान खान के डूबते करियर को फिर से उठाने वाली फिल्म तेरे नाम ही थी। बात अगर satish kaushik की निजी जिंदगी के बारे में करें तो इनकी शादी साल उन्नीस सौ पिचासी में शशि कौशिक से हुई थी। satish kaushik और उनकी पत्नी को एक बेटा हुआ था जिसका नाम शानू था, लेकिन एक बीमारी के चलते इनके बेटे की मौत हो गई थी। satish kaushik कहते हैं कि जिस वक्त उनके बेटे की मौत हुई थी उस वक्त उनका करियर अपने पीक पर था। वो इतने ज़्यादा बिजी थे कि अपने बेटे की मौत का अफसोस भी ठीक से नहीं कर सके। satish kaushik को फिल्म इंडस्ट्री में लगभग चालीस साल हो चुके हैं। इस पूरे समय में satish kaushik ने अपने एक से बढ़कर एक किरदारों से हम सिनेमा के शौकीनों का भरपूर मनोरंजन किया है। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।